पढ़ता है इसलिए भोजन बड़े ध्यान से बनाना चाहिए चिंता दुख गुसे में कभी खाना नी बनना चाहिए और हमें क्लियर होना चाहिए हम किसके बने हुए हैं किसके हाथ का बना हुआ खाना खा रहे हैं ऐसे ही नहीं पहले जमाने में लोग अपने खाना अपने साथ लेकर जाते थे यहां तक कि अपनी पानी की बोतल भी अपने साथ लेकर जाते थे क्योंकि उनको पता था वो जिस घर का पानी पिएंगे उस घर की सारी बाते उनके मन की स्तिती पर आ जाएंगी क्योंकि पानी व और पानी का डाइरेक्ट असर पड़ता है तो बना सकते प्रशाद रोज घर में बनाना शुरू करें प्रशाद जिस घर में प्रशाद बनेगा जिस घर में पानी अम्रित बन जाएगा वो घर स्वर्ग बन जाएगा उस घर में सारे देवी देफताई वाले संसकार वाले हो सब देने वाले हो जाएंगे, क्योंकि सात्विक प्योर शक्ति शाली प्रशाद रोज खाते हैं, खाना जहां बन रहा है रसोई घर, वहां 24 घंटे परमात्मा की याद की गीत चले, मंत्र चले, भजन चले, लेकिन 24 घंटे रसोई घर में चलता रहे, एक एक शब्द जो पानी में जाएगा, high energy vibrations, रसोई घर मंदिर बन जाएगा, पूरा घर स्वर्ग बन जाएगा, खाना खाने से पहले, बच्पन से सीखाता कि खाना खाने से पहले परमात्मा को याद करना है, कौन-कौन तीन टाइम खाना खाने से पहले, रुख के पहले भगवान को याद कर करके फिर खाना खाते हैं कौन कौन टीवी के रिमोट को याद करके खाना खाते हैं किसी एक को तो याद करेंगे ना एक मर्यादा बना लेजिए घर की कि खाना खाते समय हमारे घर में टीवी नहीं चलेगा और हमारे घर में कोई फोन अपने पास नहीं रखेगा खाना खाते स खाना खाने से पहले भगवान को याद करके उसको शुक्रिया करके और फिर उस भोजन में अपने वो संकल्प डालके मैं शक्ति शाली आत्मा हो मैं शांति के सागर पढमात्मा की संतान हो अपने भोजन और पानी में ऐसे श्रेष्ट संकल्प डाले वो प्रशाद बन जाता ह हम सब घर पे प्रशाद बना सकते हैं तो धन दुआओं के साथ आएगा अन सात्विक खाएंगे अन खाती समय फोन और टीवी ओन नहीं रहेगा और मन के लिए सुबह का पहला घंटा ज्यान के साथ शुरू होगा नो फोन नो टीवी सुबह का पहला घंटा और रात का आखरी घंटा